Hello everyone, welcome back to my channel. और यहाँ पे हो रही है शाम की अर्घ की तैयारी, जो कि हम गंगा घाट जाएंगे। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से पहले सारा चीज़ अरेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोपहर का टाइम है, ठेकुआ वगैरह जो है सारा बन चुका है। और उसके बाद यहाँ पे नहा धोकर सबसे पहले इन सारी चीज़ों को सूप, दौरा, थाल जो है अच्छे से तैयार कर लेते हैं, क्योंकि फिर टाइम बहुत कम मिलता है और ये सारी चीज़ों को सजाने में भी काफ़ी टाइम लगता है। और रियली में हम बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं, क्योंकि ये मेरा फ़र्स्ट टाइम छठ पूजा है। इसी साल से हम स्टार्ट किए हैं छठ पूजा, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे। ने छठी मैया सच में बहुत हिम्मत दी है, बहुत ही अच्छा लग रहा है, मैं क्या बोलूँ। तो यहाँ पे ठेकुआ भी अपने हाथों से बनाए हैं और यहाँ पे मैं और देवरानी मिलकर सारा थाल जो है अच्छे से सोच सोच कर सारे चीज़ को सजा रहे हैं। और यहाँ पे आंटी लोग हैं जो बता रहे हैं कि ऐसे ऐसे ये सजाया जा, मतलब रखना है इन सारी चीज़ों को। तो सारा चीज़ इसमें बहुत सारे फल फूल और भी कुछ जो होता है ना ड्राई फ्रूट वगैरह, बहुत सारी चीज़ें होती है। जितना भी आप सजा सकते हैं फल फूल से उतना आप डाल सकते हैं जितना आप सक्षम हैं। तो बस यहाँ पे सारा चीज़ रेडी हो गया। उसके बाद यहाँ पे फिर शाम में कपड़ा चेंज कर, मतलब बिल्कुल न्यू कपड़ा होना चाहिए, वो चीज़ें जो है साड़ी वगैरह सारा पहन कर निकल गए हम लोग गंगा घाट के लिए। तो ये ना बीच में इस तरीके से बना हुआ है ब्रिज जैसा, यहाँ पे बांस का बना हुआ, इतना डर लग रहा था इस पे चलने में, लेकिन यहाँ पे जो है अच्छे से पार कर चुके हैं। और ये सारी चीज़ें सूखे सूखा दिख रहा है ना, ये भी गंगा ही है, लेकिन यहाँ पे सूख गया है थोड़ा, गंगा दूर चली गई है, तो हम लोग को वहाँ पे घाट पे जाना है। और बहुत ही अच्छा आगे आप अभी वीडियो में देखिएगा, एकदम नीट एंड क्लीन पानी और इतना अच्छा इन्वायरमेंट है ना यहाँ का कि मत ही पूछिए, एकदम बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि बस यहीं पे <laughs> रुक जाए। तो यहाँ पे अभी हम लोग पहुँचने वाले हैं, करीब आ गए हैं एकदम, जैसे जैसे पास आ रहे हैं गंगा किनारे, एकदम अलग ही माहौल है। बहुत लोग तो मतलब यहाँ पे जो है ना दंडवत देते हुए आ रहे हैं, जिनका जो मन्नत है वो सारी चीज़ें। तो बस यहाँ पे जो है हस्बैंड, बच्चे वे सभी लोग पहले आ गए हैं और आकर यहाँ पे जगह बना लिए हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्राउड हो जाता है, तो यहाँ पे जगह भी बनाना मतलब मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे वो पहले से आकर जो डाला वगैरह वो रख दिए थे। उसके बाद हम भी यहाँ पे आ गए हैं। आने के बाद थोड़ा सा जो पूजा होता है पहले गंगा मैया का करना, उसके बाद यहाँ पे पानी में घुस गए हैं। पानी यहाँ पे काला दिख रहा है ना थोड़ा, मतलब इस तरीके से, लेकिन पानी एकदम साफ़ है, क्योंकि जो यहाँ की बालू है ना वो थोड़ी सी काली वाली बालू है, इसलिए पानी ऐसा दिख रहा है, लेकिन पानी एकदम नीट एंड क्लीन है यहाँ पे। बस यहाँ पे उसके बाद जो है डुबकी लगाकर थोड़ा देर सूरज भगवान का आराधना करना है, क्योंकि एकदम यहाँ पे जो अभी अर्ध शाम की होती है वो डूबते हुए सूरज को पड़ता है, तो जब तक सूरज एकदम लालिमा सा ना हो जाए तब तक तो अर्घ देंगे नहीं। तो यहाँ पे थोड़ी देर आराधना करना है ताकि टाइम हो जाए। तो पाँच बजे का टाइम था यहाँ पे अर्घ देने का। तो यहाँ पे पंद्रह बीस मिनट मतलब थोड़ा सा पानी में घुस कर हाथ में कुछ धूप अगरबत्ती वगैरह इस तरीके लेकर प्रेयर करना होता है और बहुत ही शांति सुकून मिलता है यहाँ पे। शाम में जो है ना वो डूबते हुए सूरज को देना है और सुबह के टाइम उगते हुए सूरज, जैसे ही मतलब एकदम लाल सा होता है ना जब सनराइज होता है तो उस टाइम दिया जाता है। तो बस यहाँ पे वही प्रेयर कर रहे हैं कि जो भूल चूक गलती हो हमसे वो क्षमा हो, सभी पे कृपा दृष्टि बनाए रखिए, मेरे बच्चों पे, मेरे फैमिली पे, जितने भी लोग हैं सभी पे, है ना। तो बस यहाँ पे बच्चे भी बहुत इंजॉय कर रहे हैं क्योंकि इन लोग को इतना अच्छा, इतना गंगा में मौका मिला है पहली बार इन लोग को, तो बहुत इंजॉय किया बच्चा। और यहाँ पे कितने सारे का मतलब जो है डाला सूप तैयार हो गया। तो बस यहाँ पे सभी बच्चे बहुत एक्साइटेड हो रहे हैं पानी डालने के लिए। तो यहाँ पे अब जो है ना सूर्यास्त होने लगा है, तो यहाँ पे अब बस अर्घ की तैयारी हो रही है। तो यहाँ पे फिर से हम आ गए हैं मतलब पूजा वगैरह करके। तो यहाँ पे जो मेरी देवरानी है वो इस तरीके से मेरे हाथ पे जो है सिंदूर का टीका वगैरह लगाकर उसके बाद ये सूप डालेगी। ये सूप लेकर हम पानी में खड़े होंगे और फिर यहाँ पे सभी लोग अर्घ देंगे। तो ये जो थी शाम के अर्घ मतलब है। उसके बाद यहाँ पे छोटी सी क्लिप हम डाल दिए सुबह का भी, जो आगे आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे मतलब थोड़ा ना यहाँ पे सूप मेरा बहुत ही ज़्यादा भारी हो गया था और मैं जब भी सोच रही थी चलो अब हट जाते हैं तो कोई ना कोई कोई ना कोई इस तरीके से ए, मतलब आ ही रहे थे, तो ऐसे तो छोड़कर जा नहीं सकते हैं। बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छा लगा और बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहे थे यहाँ पे। और सबसे अच्छी बात ये है कि हम पहली बार छठ पूजा किए और मुझे गंगा नदी पे अर्घ देने का मौका मिला। इससे अच्छी और क्या बात हो सकती है। बहुत ही ज़्यादा खुशी मिला, मतलब हम सोचे भी नहीं थे कभी सपने में कि हम इतने अच्छे से ये व्रत करेंगे और इतना अच्छा मौका मुझे मिलेगा गंगा नदी के किनारे अर्घ देने का। क्योंकि लोग अक्सर क्या होता है आजकल इतनी बिजी लाइफ में व्रत तो करते हैं, लेकिन लोग बहुत जगह अपने घरों में या फिर जगह जगह पे छोटे छोटे घाट बना होता है वहाँ पे कर लेते हैं, लेकिन नहीं, हमारे यहाँ गंगा नदी है तो ये मौका मुझे मिला। तो बस यहाँ पे सुबह की ये क्लिप है, शाम में कोई वीडियो नहीं लिए है। घर आने के बाद कुछ भी ऐसा हिम्मत नहीं हुआ आगे करने का। उसके बाद यहाँ पे सुबह हम लोग अर्ली मॉर्निंग उठकर आ गए, मतलब फोर थर्टी हम लोग यहाँ पे पहुँच गए थे। और उसके बाद यहाँ पे पानी में घुसकर मतलब करीब हम लोग फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट तक इस तरीके से प्रेयर जो आराधना होता है कर रहे थे सूर्य भगवान सनराइज होने का। तो यहाँ पे बस अब थोड़ी देर में निकलने ही वाले हैं सूर्यदेव, मतलब सूर्य भगवान। तो बस इसी तरीके से हाथ में अगरबत्ती लेकर अच्छे से पानी में घुसकर प्रेयर कर रहे हैं कि ताकि निकले, तभी तो अर्घ मतलब सभी लोग देना शुरू करेंगे। और धीरे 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 अब निकलने का टाइम होते जा रहा है, लेकिन ना यहाँ पे बिल्कुल थकान ऐसा फील नहीं हुआ कि मतलब इतने देर से हम पानी में खड़े हैं। बहुत ही अच्छा सुकून शांति मिलता है ये मतलब यहाँ पे। और ये व्रत मैं काफ़ी दिनों से मतलब सोचती थी, जब मेरी मम्मी करती थी मैं सोचती थी कि पता नहीं मैं कर पाऊँगी या नहीं, लेकिन फाइनली ये मेरा सपना पूरा हो गया। ये मौका मिला, छठी मैया ने मुझे ये मौका दिए कि मैं ये व्रत की और बहुत अच्छे से संपन्न हुआ। तो बस यहाँ पे जैसे तैसे जो जो क्लिप सब लिया था मैं तोड़ जोड़ कर वीडियो बना दी। तो I hope आप लोग को अच्छा लगेगा।